मित्रों नमस्कार। TOPPERS CLUB IAS ACADEMY में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों आपको बता दें, यह जो हमारा संस्थान है, इंस्टीट्यूट है, यह लखनऊ में गोमती मुंशी पुलिया पर स्थित है, जो गोमती नदी के तट पर स्थित है। तो जिन छात्रों को IAS, PCS, TGT, PGT, TET, super TET आदि परीक्षाओं की तैयारी करनी है, आप सभी लोग इस इंस्टीट्यूट में अवश्य पधारें। और यहाँ पर इंजीनियर डीपी सिंह जो प्रकांड विद्वान हैं, उनके दिशा निर्देशन में कक्षाएं चलती हैं। और हमारे असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डॉक्टर छविलाल सर, आपको राज्य व्यवस्था पढ़ाते हैं, जो बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं। मानवेंद्र प्रताप सिंह जी हैं, जो अंग्रेजी भाषा के प्रकांड विद्वान हैं। ऐसे विद्वानों का यहाँ पर टीम काम कर रही है। और मानवेंद्र प्रताप सर टेक्निकल में भी बहुत अच्छे हैं, तो उन्हीं की कृपा है जो ये वीडियो आपके बीच में जाती रहती है। तो आज हम लोग संस्कृत व्याकरण में पढ़ेंगे माहेश्वर सूत्राणि। मित्रों, MAHESVAR SOOTRA का नाम सुनते ही डर सा पैदा हो जाता है कि संस्कृत व्याकरण में सबसे जो मुख्य चीज़ है MAHESVAR SOOTRA ही है। और यह, यह स्मरण भी, भी नहीं आता है, यह याद भी नहीं होता है। और इससे बहुत प्रश्न भी बनते हैं, टेट, SUPER TET, टीजीटी में भी, पीजीटी में भी। लेकिन ये बार बार हमारे सवाल गलत भी हो जाते हैं, कुछ सही भी हो जाते हैं, ऐसा नहीं है। सब लोग कुछ न कुछ अध्ययन अवश्य करते हैं, लेकिन फिर भी आज हम लोग थोड़ा सा इस पर चर्चा करेंगे, सभी लोग मिलकर के करेंगे। जो भी हमारे संस्कृत प्रेमी हैं, आप सभी लोग इस वीडियो को देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो बड़ी मेहनत से बनाई जाती है, दो दो तीन तीन लोग लग, लगते हैं। तो आज हम इस पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो ये एक श्लोक आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जो कि हमारे वैयाकरण है नंदकेश्वर जी, उनकी काशिका में ये उन्होंने ये श्लोक लिखा है। और <clears throat> MAHESVAR SOOTRA आप जानते हैं कि एक कथा प्रचलित है कि महर्षि पाणिनि जो बहुत मूर्धन्य वैयाकरण थे, उन्होंने तपस्या किया शिव जी की और भगवान शिव ने चौदह बार डमरू बजाया प्रसन्न होकर के, तब जा कर के वो चौदह सूत्र निकले और उन चौदह सूत्रों को आधार बना करके महर्षि पाणिनि ने अष्टाध्यायी की रचना किया, जो एक पुस्तक है, एक व्याकरण का ग्रंथ है। उस अष्टाध्यायी में आठ अध्याय हैं, इसलिए हम लोग उसको अष्टाध्यायी कहते हैं। कभी कभी ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि अष्टाध्यायी में कितने अध्याय हैं, तो मित्रों अष्टाध्यायी में आठ अध्याय हैं। अष्ट और अध्याय को अलग करेंगे तो यहाँ पर अकः सवर्ण दीर्घ से दीर्घ संधि हो जाती है, इसलिए अष्टाध्यायी होता है। तो उस, उसकी रचना महर्षि पाणिनि ने किया। यह भी प्रश्न आता है कि महर्षि पाणिनि ने किस व्याकरण ग्रंथ की रचना किया है अथवा अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन है, अष्टाध्यायी के प्रणेता कौन है, तो वहां पर आपका उत्तर होगा महर्षि पाणिनि अष्टाध्यायी के प्रणेता हैं। तो आइए इसका वाचन करते हैं, इस श्लोक का देखते हैं इसमें कैसे प्रश्न बनते हैं, क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, क्या-क्या प्रश्न पूछ, पूछे जा सक, पूछे जा गए हैं पूर्व परीक्षाओं में। तो इसका वाचन करेंगे <clears throat> सब लोग, हम लोग मिलकर के साथ में। नृत्तावसाने नटराज राजो ननाद ढक्काम नव पंचवारम उद्धर्तु कामः सनकादि सिद्धान एतद् विमर्शे शिवसूत्र जालम। पुनः एक बार मिलकर के हम लोग वाचन करेंगे ताकि यहाँ से जो भी प्रश्न बने वो गलत ना हो। <clears throat> नृत्तावसाने नटराज राजो ढक्का ननाद ढक्काम नव पंचवारम उद्धर्तु कामः सनकादि सिद्धान एतद् विमर्शे शिवसूत्र जालम। तो अंत में आप देखेंगे शिवसूत्र जालम लिखा हुआ है। शिवसूत्र जाल अर्थात उसी को MAHESVAR SOOTRA कहते हैं। एतद विमर्शे माने इस विमर्श में सनकादि सिद्धान उद्धर्त कामा, सनक भी एक वैयाकरण थे जो पाणिनि ने अपने अष्टाध्यायी में दस वैयाकरणों की वो लिखा है, दस वैयाकरणों का नाम जो उन्होंने उसमें दिया है, उसमें सनक भी एक वैयाकरण है। तो यहाँ पर सनकादि, सनक आदि जो दस आचार्य हैं वैयाकरण के, उन सब के उद्धार तो काम है माने उद्धार करने की इच्छा से क्या किया, इस विमर्श में शिव सूत्र जाल की रचना किया।
शिव सूत्र जाल अर्थात महेश्वर सूत्र निकले। तो ये हो गई दूसरी लाइन का। पहली लाइन में देखते हैं नृत्यावसाने। नृत्यावसाने अर्थात यहाँ पर नृत्य अवसान, अवसान का मतलब होता है समाप्ति, समाप्त हो जाना, अवसान हो जाना। नहीं कहते हैं गाढ़े अवसाने, जरा हमको काम दे देते हैं ये लोग, तो गाढ़े अवसाने माने विपत्ति के समय में या जब हमारे बुद्धि समाप्त हो जाती है तब लोग काम करते हैं, तो अवसान का मतलब समाप्ति होता है। ये सब समझिए। नृत्यावसाने माने नृत्य के समय, नृत्य के अवसान पर अर्थात नृत्य के समाप्ति पर। नटराज राजो, नटराज कहा गया है शिव जी को। तो यहाँ पर <clears throat> कभी कभी यह आता है कि नटराज किसको कहा जाता है अथवा कह नटराज इति कथ्यते, तो नटराज माने शिव जी, ननाद माने बजाया, ढक्काम माने डमरू को, नव पंचबारम माने नौ बार पांच बार, अर्थात नौ पांच चौदह। जिसका मैच सही होगा वो जोड़ लेगा भाई। नौ पाँच चौदह होता है, तेरह मत समझ लेना, नौ मत समझ लेना, नौ पाँच के मतलब चौदह। तो <clears throat> अब यहाँ पर मित्रों आप देखेंगे प्रश्न कैसे कैसे बनते हैं। पहला प्रश्न आपसे यह बन सकता है, यहाँ पर पूछा भी गया है पूर्व की परीक्षाओं में कि भगवान शिव ने पहली बार या प्रथम समय में कितनी बार डमरू बजाया था? तो आपका उत्तर होगा नौ पंच बारह वहां पर लिखा है, आप देखेंगे तो पहली पह, प्रथम समय में उन्होंने पहली बार कितनी बार डमरू बजाया, तो आप यहाँ देखेंगे नव लिखा हुआ है, नव पंच है, तो पहली बार उन्होंने नौ बार बजाया। ये आपका उत्तर होगा। कितनी बार बजाया? नौ बार बजाया। और बोल बोल के थोड़ा वीडियो जब देखिए तो बोल बोल के आप उच्चारण भी करिए, कितनी बार बजाया? नौ बार बजाया। पुनः प्रश्न आएगा, प्रश्न पूछ सकते हैं कि दूसरे समय द्वितीय बार में कितनी बार बजाया, तो आपका उत्तर होगा पांच, अर्थात पांच बार। कुल कितनी बार बजाया, तो आपका उत्तर होगा नौ पांच चौदह बार। तो यहां पर आपका प्रश्न तीन बनते हैं, नौ बार प्रथम समय में, नौ बार द्वितीय में पांच बार, और कुल कितनी बार बजाया? नौ पांच चौदह बार। <clears throat> ठीक है, तो मित्रों यहाँ पर ये अच्छा कब बजाया ये भी एक प्रश्न बन सकता है आपके सामने, इसलिए आपको ध्यान देने की जरूरत है। आप यहाँ देखेंगे नृत्यावसाने लिखा हुआ है, ये नृत्य के समाप्ति पर, हिंदी में नृत्य के समाप्ति पर अथवा नृत्य समाप्ति समय, ऐसा अगर उत्तर आता है, विकल्प आता है नृत्य समाप्ति समय, तो भी आपका वो आंसर सही होगा कि जिस समय उन्होंने अपने नृत्य को, अपने तांडव नृत्य को समाप्त किया था, उस समय उन्होंने चौदह बार डमरू बजाया था, पहली बार नौ बार, दूसरी बार पांच बार। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं।
आगे एक श्लोक और प्राप्त होता है, पाणिनि शिक्षा, जो <clears throat> व्याकरण का ही ग्रंथ है, पाणिनि शिक्षा में ये मिलता है श्लोक। तो इसका वाचन करेंगे सभी लोग मिल करके। एणाक्षरम एणाक्षर समाम्नायम अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। पुनः एक बार, एणाक्षर समाम्नायम अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग इसको हिंदी में जान लेते हैं। हालांकि CTET और टीजीटी में, पीजीटी में अब की बार संस्कृत में प्रश्न आएंगे, तो आज हम क्या करते हैं, ये MAHESVAR SOOTRA को हिंदी में ही मोटी मोटी चीज़ें समझ लेते हैं। फिर अगली वीडियो में जब हम लोग इसको देखेंगे तो हम लोग संस्कृत और हिंदी मिक्स प्रश्न और उत्तर उसका अभ्यास करते हुए पढ़ेंगे। तो आज हम लोग थोड़ा थोड़ा मोटी मोटी चीज़ें यहाँ समझ लेते हैं। तस्मै पाणिनये नमः, तो यहाँ पर पाणिनये चतुर्थी विभक्ति है, पाणिनि इकारांत शब्द है, पाणिनये नमः, नमः के योग में चतुर्थी होती है, सभी जानते हैं, नमः सोदा स्वाहा आदि योगे चतुर्थी, नमः के योग में चतुर्थी पाणिनये नमः, है ना। यह है पार्वती पते नमः, ऐसा बोलते हैं हम लोग। <coughs> पति शब्द भी पते नमः होता है, है ना, भूपते नमः। तो यहाँ पर आप पाणिनये नमः अर्थात पाणिनि को नमस्कार है। तस्मै भी चतुर्थी का है, स तौ ते तम तौ तान तेन ताभ्याम तै तस्मै ताभ्याम तेभ्यः। तो यहाँ पर तस्मै जो है चतुर्थी एक वचन का रूप है, तो यहाँ पर नमः के योग में चतुर्थी है, तो तस्मै पाणिनये नमः माने उस पाणिनि को नमस्कार है। अब आइए यहाँ पर किस पाणिनि को नमस्कार है, तो यहाँ पर लिखते हैं एन अक्षर समाम्नायम अधिगम्य। एन माने जिसके द्वारा, एन तृतीया एक वचन का रूप है, यह यौ ए याम ए याम यौ याह या, याम यौ यान एन याभ्याम यही। तो यहाँ पर एन माने जिसके द्वारा, अक्षरम समामनाय माने अक्षर समामनायम अधिगम्य महेश्वरात। महेश्वरात यहाँ पंचमी है, तो महेश्वरात माने महेश्वर, महेश्वरात माने उस शिव से जो सूत्र पाया उसके अक्षर समामनाय माने अक्षर जाल को अधिगम माने उद्देश्य करके लक्ष्य बना करके कृत्स्नम व्याकरणम प्रोक्तम।
कृत्सन भी एक वैयाकरण है। कृत्सन के व्याकरण को प्रोक्तम माने वाचन किया गया, जिसके द्वारा बोला गया, अब ऐसे पाणिनि को नमस्कार है। तो यहाँ पर आपका प्रश्न क्या बनेगा? एक तो ये बनेगा, ये श्लोक कभी कभी याद है, आधे अधूरे श्लोक दे देते हैं और कहते हैं कि ये किस ग्रंथ में प्राप्त होता है, तो पाणिनि शिक्षा में प्राप्त होता है। अक्षर समामनाय किसे कहा जाता है? ये है आपका अक्षर समामनाय, यहाँ से लेकर के <coughs> अक्षर समामनाय है, यहाँ से ये ये यहाँ से लेकर के आपका अक्षर समामनायम। अक्षर समामनाय किसे कहा जाता है? तो अक्षर समामनाय MAHESVAR SOOTRA को कहा जाता है, क्योंकि उसमें अक्षरों का जाल है और कुछ थोड़ा नहीं है। अक्षरों के जाल को ही तो MAHESVAR SOOTRA कहा गया है, जो चौदह खंडों में विभक्त किया इन लोगों, इन्होंने, पाणिनि महोदय ने। तो अक्षर समामनाय किसे कहेंगे? MAHESVAR SOOTRA को कहेंगे। और उसी को वर्ण समामनाय भी कहा जाता है। अक्षर अर्थात इसी को हम वर्ण समामनाय भी कहते हैं। हाँ, तो ये भी प्रश्न आता है, वर्ण समामनाय किसे कहा जाता है या अक्षर समामनाय किसे कहा जाता है? तो मित्रों यहाँ पर उत्तर होगा MAHESVAR SOOTRA को, शिव सूत्र को कहा जाता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं। ये आपके सामने स्क्रीन पर MAHESVAR SOOTRA जो जिसको आप बहुत कठिन समझते हैं, तो ये आज जो है थोड़ा मोटे मोटे चीजों से पढ़ते हुए चलते हैं। जैसे पहला सूत्र आपको दिख रहा होगा, अ इ उ रि ऋ क ए उ ऐ औच ह य व र ट लड़ य मंगणनम झवय घ ढ ध श ख फ छ ठ थ च ट त व कपय श श स र हल। ये आपके चौदह MAHESVAR SOOTRA है। इसको चौदह बार महा भगवान शिव ने डमरू बजाया था। जैसे हम लोग प्रयास कर सकते हैं बजाने का। आयुड़ रिलरिक एओंग अयौच हैवरट लड़ यमंगणनम झबय घट दस जब गढ़ दस खप चटत चट तव कपय ससर हल। तो मित्रों इस प्रकार से आप डमरू बजा करके इसको अभ्यास कर सकते हैं। तो आपका ये हो गया MAHESVAR SOOTRA। अ इ उड़ रिलरिक ए ओंग ऐऔच हैवरट लड़ यमंगणनम झबय घड़ धस जब गढ़ दस खफ छठत चट तव कपय श श सर हल। तो ये MAHESVAR SOOTRA आपके सामने है। आगे चलते हैं दोस्तों, देखते हैं।
आगे जो स्लाइड है, MAHESVAR SOOTRA के अन्य नाम, यहां पर ये नहीं रहेगा। हाँ, MAHESVAR SOOTRA के अन्य नाम, MAHESVAR SOOTRA के अन्य नाम में शिव सूत्र कहा जाता है। अर्थात MAHESVAR SOOTRA को क्या किन किन नामों से हम उसको बता, जान सकते हैं, कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं। तो MAHESVAR SOOTRA को ही शिव सूत्र कहा जाता है क्योंकि भगवान शिव के डमरू से ये सूत्र निकले थे। प्रत्याहार सूत्र है, अर्थात प्रत्याहार सूत्र इसलिए कहा जाता है, ये चौदह माहेश्वर सूत्रों को रचने का एक ही महर्षि पाणिनि का उद्देश्य था, प्रत्याहार बनाना, उनका ये प्रयोजन था। कभी-कभी ये शब्द भी आता है कि MAHESVAR SOOTRA का क्या प्रयोजन था, क्या प्रयोजन है या क्या प्रयोजन था, तो MAHESVAR SOOTRA का केवल एक प्रयोजन है मित्रों, प्रत्याहार सूत्र का निर्माण करना। ठीक है, तो प्रत्याहार सूत्र भी इसे कहते हैं। पुनः चतुर्दश सूत्र अर्थात चौदह, संस्कृत भाषा में चतुर्दश कहते हैं। आप संस्कृत भाषा में पढ़ते होंगे संख्या, एकम द्वे त्रीणि चत्वारि पंच षड सप्त अष्ट नव दश एकादश द्वादश त्रयोदश चतुर्दश पंचदश षोडश सप्तदश अष्टादश एकोनविंशति विंशति। तो ये चतुर्दश वहीं का है। चतुर्दश माने चौदह, चौदह सूत्र, तो इसको चौदह चतुर्दश सूत्र भी कहते हैं। पुनः वर्ण समाम्नाय सूत्र, अभी हम लोगों ने श्लोक में पढ़ा है अक्षर समाम्नाय वर्ण समाम्नाय, तो उसी को हम लोग वर्ण समाम्नाय भी कहते हैं, अक्षर समाम्नाय भी कहते हैं। अर्थात यह जो होता है अक्षरों का जाल है, वर्णों का जाल है, इसी को अक्षर समाम्नाय भी कहते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, एन अक्षरम समाम्नायम अधिगम्य महेश्वरात, जो हमने श्लोक पढ़ा था पाणिनि शिक्षा में, उसी का ये नाम है अक्षर समाम्नाय। ठीक है, क्या स्थिति है मानवेंद्र सर? अच्छा, आगे चलते हैं। हाँ, कुछ प्रश्न भी आए थे जो आप देखेंगे जून 2013 UPTET में माहेश्वर सूत्रों की संख्या पूछी गई थी दोस्तों। तो यहाँ पर यह प्रश्न बनता है, माहेश्वर सूत्राणि कति सन्ति, ये संस्कृत में प्रश्न बन जाएगा, माहेश्वर सूत्राणि कति सन्ति। माहेश्वर हिंदी में माहेश्वर सूत्र कितने हैं, तो नीचे तेरह चौदह पंद्रह सोलह जो भी गिनती दे देगा, तो वहां पर आपको लगाना है चौदह।
हम्म वहां पर आपको लगाना है चौदह, या इसी को हम लोग संस्कृत भाषा में लिख सकते हैं चतुर्दश, चतुर्दश सूत्राणि, अर्थात माहेश्वर सूत्रों की संख्या चतुर्दश है। दोस्तों इसको एकदम रट डालिएगा, ये प्रश्न UPTET में और CTET में जरूर पूछा जाता है, या गद्यांश मध्यांश में कभी-कभी आ जाता है। आगे चलते हैं। जून 2009 UPTET में पाणिनि ने वर्णमाला को कितने खंडों में विभाजित किया, ऐसा प्रश्न आया है। पाणिनि ने वर्णमाला को कितने खंडों में विभाजित किया है? तो वर्णमाला हमारी वहीं पर है, आयुर् से लेकर के हल तक जो हमारे स्वर व्यंजन सभी उसमें प्राप्त होते हैं, तो वही हमारी वर्णमाला है संस्कृत में। तो वर्णमाला को उन्होंने चौदह खंडों में विभाजित किया है, जो अभी यहाँ संख्या पूछी गई थी। प्रश्न, प्रश्न पूछने का थोड़ा सा इन्होंने ट्रैक चेंज किया है, पूछा चौदह ही है। ये होते हैं चौदह खंडों में। कितने खंडों में? चौदह। हाँ, इसको नोट करते रहिए, कॉपी कलम निकाल के तब वीडियो देखा करिए। चौदह खंडों में। फिर दिसंबर 2016 तथा हरियाणा 2013, हरियाणा टेट में, हम्म, हरियाणा 2013 में टीजीटी में, क्षमता टीजीटी में MAHESVAR SOOTRA में कौन सा सूत्रांत वर्ण दो बार आया है? ये बात आ गई। सूत्रांत वर्ण, सूत्रांत वर्ण या सूत्रांत अक्षर कौन सा दो बार आया है? तो उत्तर होगा ड़ा। क्या उत्तर होगा? ड़ा। आप देखेंगे अ इ उ ड़, ड़ा यहां पर प्राप्त हुआ। दूसरा लड़ में आपका ड़ा यहां पर प्राप्त हुआ। चूंकि ये आयुड़ एक सूत्र है पूरा का पूरा, तो इसके अंत में है, अतः सूत्र के अंत में सूत्रांत हो गया। लड़ में भी ड़ा है तो ये भी सूत्रांत है, अर्थात सूत्र के अंत में है, इसलिए ड़ा जो है सूत्रांत वर्ण ड़ा जो है दो बार आया है। पुनः देखेंगे आगे, कौन सा वर्ण MAHESVAR SOOTRA में दो बार आया है? यह भी एक प्रश्न बना है, पीछे पूछे गए हैं, तो <clears throat> ये प्रश्न पूछा भी जा सकता है। हा है वरट एवं हल, ये है, ये दो वर्ण हैं जो सूत्र में दो बार, चौदह सूत्रों में दो बार आए हैं। दोस्तों यहाँ पर एक और प्रश्न संभावित पूछ सकता है कि कौन से दो वर्ण ऐसे हैं जो सूत्र पूर्वार्ध में पूछे गए हैं, जो पूर्वार्ध में दो बार जिसकी आवृत्ति हुई है, ऐसे कौन सा वर्ण है? तो हा है। तो ये इतने प्रश्न आपके यहाँ से बन सकते हैं। आगे चलते हैं। आगे सूत्र है एशाम अंत्याह इतः, यहां पर विसर्ग रहेगा।
विसर्ग रहेगा। एशाम अंत्याह इतः। अब इस यह सूत्र जो है क्या बता रहा है, थोड़ा सा समझने की जरूरत है। एशाम को अलग कर लीजिए, एशाम अंत्याह, तो यहां पर देखेंगे एशाम माने इसके, इन सबके, एशाम जो है षष्ठी बहुवचन का रूप है एशाम। तो एशाम माने इन सबके, किनके कहा चौदह जो MAHESVAR SOOTRA दिए गए हैं इन सबके अंत्याह माने अंत क्या, अंत्याह ये षष्ठी एक वचन है, ये इनके अंत के इत है माने इत होता है, इत संज्ञक है, इत होता है। तो <clears throat> तो इन सबके जैसे मान लीजिए आपका आयुड़ है, आयुड़ ये आप देख रहे हैं, तो एशाम अंत्या माने इस सूत्र के अंत में क्या है, ये आपका अड़ा है, ये क्या है, इत है। अभी आगे हम लोग देखेंगे इत माने इत संज्ञक है, ठीक है। तो एशाम अंत्या माने ये चौदह सूत्रों के अंत में एशाम जो है इनके अर्थ देता है। एशाम शब्द जो है षष्ठी बहुवचन का रूप है, एशाम अंत्याह, और ये षष्ठी एक वचन का रूप है। इन सबके अंत की इत होता है, अंत में इत होता है, जो अंतिम वर्ण है वो इत होता है। तो यहाँ पर एक सूत्र और आपको दिखाई दे रहा है, हलंत्यम, है ना, ये हलंत्यम आपको मिला। यह अष्टाध्यायी के प्रथम अध्याय के प्रथम पाद का तीसरा सूत्र है मित्रों। और हलंत्यम जो सूत्र है वो अष्टाध्यायी के प्रथम पाद के प्रथम अध्याय के प्रथम पाद के तीसरा सूत्र है। तो क्या कहता है, उपदेशे अंत्यम हल इत स्यात् उपदेश आद्योच्चारणम, अर्थात उपदेश आद्योच्चारणम, क्योंकि हमारे जो वैयाकरण हैं, जो व्याकरण के वेत्ता हैं, उन लोगों ने धातु को, सूत्र को, गण को आद्योच्चारण कहा है और उसी को उपदेश कहते हैं। तो यहाँ पर यह बताया कि आद्योच्चारणम जो आदि में उच्चारित किए गए किसके द्वारा, महर्षि पाणिनि के द्वारा, वो क्या है, उपदेश है। वो सूत्र क्या है, अर्थात उप, सूत्रों को उपदेश भी कहा जाता है पाणिनि के अनुसार, अर्थात प्रारंभ में उन्होंने चौदह MAHESVAR SOOTROं का उच्चारण किया है। तो आद्योच्चारणम उपदेश, उपदेशे अंत्यम हल इत स्यात्।
अब यहाँ देखो उपदेशे, उपदेशे जो शब्द है ये भैया सप्तमी एक वचन का रूप है। जैसे राम है राम रामा जब पढ़ेंगे तो रामे रामे हो रामेशु आएगा सप्तमी विभक्ति में, सप्तमी एक वचन में उपदेशे, उपदेश में, अर्थात उपदेश में क्या, सूत्र में। उपदेश का अर्थ क्या हुआ, सूत्र, आद्योच्चारण, जो आदि में, जो प्रारंभ में उच्चारण किया गया महर्षि पाणिनि के द्वारा, वही उपदेश है। और उपदेश के अंतम माने अंत, हल इत स्यात्, तो उस सूत्र के अंत में हल वर्ण जो है, है ना, उनकी वह इत होंगे, है ना। तो जैसे मान लीजिए आपका अयुड़ है, यहां आप देखेंगे अयुड़ है, तो ये पूरा का पूरा सूत्र क्या उपदेश हो गया। इसके अंत में ये अंत्यम है तो अंत में ये है हल दे दिया, कहा जो हल वर्ण है। अब अंत का मतलब क्या है, इस सूत्र में अंत में ई भी है, उ भी है, ड़ा भी है, इसके आगे और भी सूत्र हैं, ऋण भी है। तो अंत का मतलब कहा कि जो उपदेश है, प्रथम उपदेश है, द्वितीय उपदेश, जितने भी चौदह सूत्र हैं उनके अंत में जो हल है, हल वर्ण जो है वह इत स्यात् माने वह इत होंगे। ठीक है, तो इससे ये अर्थ निकलता है। आगे देखेंगे, अब देखेंगे इत कौन कौन वर्ण है, या हम लोग देखेंगे। आप देखेंगे उपदेश अंत्यम हल इत स्यात्, तो उपदेश क्या अयुड़ है और इसके अंत में क्या है, हल क्या है, ड़ा है। रिलरिक उपदेश है, इसके अंत में का है, ये भी हल है। यहाँ पर ङा है, यहाँ पर आप देखेंगे चा है, च। फिर इसके अंत में हाइब्रट है, इसके अंत में टा है, इसके अंत में ड़ा है, इसके अंत में मा है। पुनः झवई में न्या है, घड़ धस में श है, जब गढ़ दस में स है। पुनः खफ छटत चटतव, यहाँ पर देखेंगे वाह है, या है, कपई में स श, सर में रा है, हल में ला है। तो आप देखेंगे चौदह MAHESVAR SOOTRA में एक एक हल वर्ण आपको है जो उपदेश के अंत में या सूत्र के अंत में कहे गए हैं। तो ये सब के सब क्या है, इत संज्ञक हैं, इनकी इत होती है। संज्ञा कौन सी होती है, इत होती है। तो प्रश्न आएगा इत संज्ञा किसकी होती है, तो आप कहेंगे हल वर्णों की होती है, पहला। ठीक है, इत संज्ञक कौन वर्ण है, तो आप बताएंगे हल वर्ण है, जो MAHESVAR SOOTRA में हल वर्ण है वो इत संज्ञक हैं। अब आप देखेंगे तो इस संज्ञक की कितनी संख्या हो गई, चौदह। चतुर्दश, चतुर्दश सूत्र भी हैं और चतुर्दश हल इत संज्ञक वर्णों की संख्या भी है। आगे चलेंगे, अब यहां पर आप देखेंगे एक सूत्र है तस्य लोपः। क्या सूत्र है? तस्य लोपः। तस्य लोपः जो सूत्र है वो अष्टाध्यायी का सूत्र है। महर्षि पाणिनि ने पहले अध्याय के तीसरे पाद में नौवां सूत्र जो लिखा वह तस्य लोपः लिखा। तस्य माने उसके, स तौ ते तम तौ तान तेन ताभ्याम तै तस्मै ताभ्याम ते वै तस् <clears throat> तस्मात् ताभ्याम ते वै तस् तयो तेषाम। तो यहाँ पर तस्य जो है षष्ठी एक वचन का रूप है और तस्य लोपः से ये लोप का संज्ञा सूत्र है। ये ये भी प्रश्न आता है दोस्तों, लोप का संज्ञा सूत्र कौन है? कहा तस्य लोपः, अर्थात लोप का, तस्य लोप माने उसका लोप होता है। किसका लोप होता है? नीचे लिखा, कहा तस्य इतो लोपः स्यात्। तस्य, अब इसको अलग अलग करेंगे जरा, तस्य को यहां लिखिए और यहीं पर लगाइए इत, ठीक। तो तस्य और इत मिलकर क्या हो जाएगा? यहां पर गुण संधि, आदि गुणे से गुण संधि हो जाएगी। तस्य इतो, जो उसके इत हैं, लोप है स्यात्, उन्हीं का लोप होगा। जो वहां पर इत हम लोगों ने पढ़ा अभी चौदह, वो तस्य एतो लोप है माने उन्हीं का इत, वो जो इत है उन्हीं इतों का लोप होगा, ठीक है। तो तस्य लोप है ये सूत्र हो गया। आगे चलेंगे, हम्म यहां देखेंगे थोड़ा सा हम लोग और देखते हैं, थोड़ी चर्चा करते हैं। इन चौदह सूत्रों में कुल कितने वर्ण हैं, कभी कभी प्रश्न आपसे पूछा जाता है। कति वर्णाः सन्ति अत्र, चौदह माहेश्वर सूत्रों में कितने वर्ण हैं, कितने अक्षर हैं? तो कुल सत्तावन वर्ण हैं। कितने वर्ण हैं? कुल सत्तावन वर्ण हैं। ये सत्तावन या पंच सप्तति सप्त पंचाशत। तो यहां पर अंतिम चौदह वर्ण इस संज्ञक हैं, जितने भी हम लोगों ने अभी पढ़ा। MAHESVAR SOOTRA में सर्वप्रथम क्या है? स्वर है। आप देखेंगे यहां पर देखेंगे आयुड़ ऋलिक ए ओंग अयौच, ये जो चार सूत्र हैं आ से लेकर चार तक, इसी को हम लोग अच प्रत्याहार भी कहते हैं। हाँ, संस्कृत प्रेमियों, ये अच प्रत्याहार भी होता है। आ ई उ री री ए ओ आई औ, ये सब के सब क्या है? स्वर है। तो MAHESVAR SOOTRA में सर्वप्रथम स्वर दिए गए हैं, अर्थात सूत्र संख्या एक से लेकर के चार तक।
ये स्वर दिए गए हैं। स्वर के पश्चात अंतस्थ वर्ण है। आप देखेंगे ह, य, व, र, ट, ल, ड़, तो ह से लेकर के ड़ तक, य, व, र, ल, यहां तक। यड़, यड़ प्रत्याहार, यहां से या से लेकर के यहां हम देखेंगे या से लेकर के ड़ा तक, लड़के ड़ा तक, ये यड़ प्रत्याहार है। यड़ प्रत्याहार में सबके या र ल ये अंतस्थ। हकार की दो बार गणना की गई है, इसको हम लोगों ने पढ़ ही लिया है। इत संज्ञक वर्ण ड़ा दो बार आया है, और यही प्रश्न अभी आया था पीछे परीक्षा में कि कौन सा सूत्रांत वर्ण है जो दो बार आया है, तो मेरे दोस्तों ड़ा है जो सूत्रांत है। यह जो है दो जगह मिलता है, एक तो आपका कहाँ कहाँ मिलता है देख लीजिए, एक तो लड़ में मिल गया और दूसरा कहाँ है आयुड़ में। ये दो जगह आपका अड़ा सूत्रांत वर्ण मिल गया। ठीक है, तो अब इसके आगे हम लोग कल पढ़ते हैं। और दर्शनम लोप है बचा हुआ है, थोड़ा सा और बचा हुआ है, तो हम लोग आगे वीडियो में पढ़ेंगे। तो हमारा जो TOPPERS CLUB IAS ACADEMY का यूट्यूब चैनल है उसको आप सब्सक्राइब करिए, उसको शेयर भी करिए, क्योंकि बहुत मेहनत से हम लोग वीडियो बनाते हैं और आपको लक्ष्य तक पहुंचाने का हम लोग प्रयास करते हैं। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले दो वीडियो में।